हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं डीके और आप सभी दोस्तों का Dk classes में स्वागत है। तो आपके स्क्रीन पर एक क्वेश्चन दिख रहा होगा और ये S S C C G L two thousand twenty two से लिया गया है, ठीक है। इसमें देखो एडवांस मैथ में कुछ चैप्टर हैं, जैसे कि मेंसुरेशन हो गया, ज्योमेट्री हो गया। इन सभी क्वेश्चन में क्या होता है कि ये इस तरीके के क्वेश्चन जब भी बच्चों के सामने आता है तो वो थोड़ा डर जाते हैं। डरने के पीछे रीज़न ये होता है क्योंकि डायग्राम नहीं बना कर दिया गया होता है और क्वेश्चन को पढ़ना है प्लस डायग्राम बनाना है, then उसके बाद से उसको सॉल्व करना है। तो दिमाग में ये चीज़ें आती रहती हैं कि कहीं अगर एग्जाम में क्वेश्चन ये नहीं बना। देखो इस तरह की चीज़ें दिमाग में आएंगी अगर आप प्रैक्टिस नहीं किए रहेंगे, और अगर ज़्यादा प्रैक्टिस किए रहेंगे तो ये जैसे ही आप डायग्राम बनाते हैं क्वेश्चन क्या होता है बहुत ही आराम से इजी वे में सॉल्व हो जाता है। हम्म तो इसमें देखिए मैं क्या कर रहा हूँ, इस तरीके के प्रॉब्लम्स को जितने भी यहाँ पर ये मेंसुरेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं, यानी क्वेश्चंस हैं और ज्योमेट्री ज्योमेट्री से रिलेटेड क्वेश्चंस हैं, इन सबको मैं क्या करूँगा एनिमेशन के थ्रू समझाने की कोशिश करूँगा। इससे फ़ायदा क्या होगा कि आपके दिमाग में एक इमेज बनता चला जाएगा। कहने का मतलब जब भी आपके सामने नया क्वेश्चन बनेगा आप उसको सॉल्व करने के लिए मतलब डायग्राम कैसे बनाएंगे, किस तरीके से प्रोसीड करेंगे डायग्राम बनाने के लिए, इस तरीके की चीज़ें दिमाग में आने लगेगी, ठीक है। अब ये तभी हो पाएगा जब उसका क्या है कि आप देखो अगर एनिमेशन के थ्रू आप देख रहे हैं या कहीं किसी भी तरीके से आप समझ रहे हैं तो अगर समझ गए तब आपके लिए ईजी हो जाएगा। और उम्मीद मतलब विश्वास करिए कि जब भी आप इस तरीके के क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और एनिमेशन के थ्रू आप इसको सॉल्व करना शुरू कर देंगे तो देखिएगा कि जब भी नेक्स्ट टाइम में आप ज्योमेट्री का क्वेश्चन आप पढ़ेंगे तो डरेंगे नहीं, ठीक है। तो मैं क्या कर रहा हूँ, क्वेश्चन को पढ़ देता हूँ और then उसके बाद से इसका सोल्यूशन आपको बताता हूँ, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन कह रहा है कि केंद्र ओ वाले एक वृत्त का व्यास ए बी है, सी और डी दो ऐसे बिंदु हैं जो ए बी के दोनों ओर वृत्त की परिधि पर इस तरह स्थित हैं कि angle C A B equal to forty two degree, angle A B D equal to fifty seven degree. तो एंगल सी ए डी और एंगल सी बी डी का माप क्या होगा डिग्री में, ठीक है। तो देखो ये क्वेश्चन आपको इस ये एज it is जैसा एग्जाम में पूछा है मैंने उसको ऐसे ही लिख लिया है, ठीक है। अब क्या है कि क्वेश्चन पढ़ने के बाद आपको डायग्राम बनाना है, तो मैं एक काम करता हूँ, थोड़ा सा इसको एनिमेशन के थ्रू समझाते चलता हूँ ताकि क्या है कि आपके दिमाग में इमेज बनता चला जाए, ठीक है। क्वेश्चन हमसे कह रहा है कि एक सर्कल बना लो जिसका सेंटर ओ होगा, ठीक है। इस पर एक डायमीटर ले लो, तो मैंने क्या किया, एक डायमीटर ले लिया, ठीक है। इस डायमीटर का डायमीटर को मैंने ए बी से रिप्रेजेंट किया। फिर कह रहा है कि दो पॉइंट लेना है, सी और डी, ऐसे दो पॉइंट लेना है जो इस डायमीटर के दोनों तरफ हो, मैंने वो भी कर लिया, ठीक है। नेक्स्ट हमसे कह रहा है कि एंगल सी ए बी, क्या कह रहा है, एंगल सी ए बी जो है वो कितने हैं, तो ये है बयालीस डिग्री। उसके बाद से हमसे क्या कह रहा है, फिर कह रहा है कि एंगल ए बी और डी कितना है, सत्तावन डिग्री। इतनी चीज़ें हमको दे रखा है क्वेश्चन में। ओके, अब हमसे पूछ क्या रहा है, तो हमसे पूछ रहा है कि सी ए डी का मान हमसे पूछ रहा है, किसकी वैल्यू हमसे पूछ रहा है, सी ए डी की वैल्यू हमसे यहाँ पूछा है, मतलब ये वाला एंगल, ठीक है। उसके बाद से एक और हमसे पूछ रखा है कि सी बी डी का मान क्या होगा डिग्री में, क्या पूछा है, सी बी डी का मान डिग्री में क्या होगा, ठीक है। थोड़ी सी जर्किंग आ रही है, कोई बात नहीं, मैं इसको समझा सही कर लूँगा। ओके, चलिए देखिए आपको डायग्राम दिख गया होगा। अब मैं इसका सोल्यूशन बताता हूँ, ठीक है। सोल्यूशन बताने के लिए सबसे पहले मुझे इसको उस पर आना पड़ेगा और हम लोग आ गए हैं, ठीक है। तो एक काम करते हैं, हम लोग ऐसे क्वेश्चन को डायग्राम के थ्रू ही सॉल्व करें तो ज़्यादा सही रहेगा, ठीक है। यहाँ पर आपको बढ़िया सा डायग्राम दिख रहा होगा, ठीक है। अच्छा, क्या होता है कि देखो सर्कल का एक प्रॉपर्टी होता है, उस प्रॉपर्टी को बताने के लिए ना मुझे प्रीवियस वाले पेज पर जाना पड़ेगा, तो मैं इस पर आ गया क्योंकि यहाँ पर मुझे जगह मिल जाएगी, ठीक। ओके, सर्कल की एक प्रॉपर्टी ये होती है कि देखो एक सर्कल है, ठीक है, इस पर एक कार्ड लेते हैं, सर्कल का एक सेंटर ले लिए, ठीक है, और एक कार्ड हम यहाँ पर ड्रॉ कर लिए, ठीक है। ये कार्ड को हम नाम रख लेते हैं ए बी, ठीक है। तो इसके द्वारा यानी इस कार्ड के द्वारा सेंटर पर जो एंगल बनाएगा, यानी जो एंगल बनेगा, ठीक है, तो इस एंगल को हम क्या कर लेते हैं, टू थीटा कर लेते हैं, ठीक है। सेम कार्ड के द्वारा परिधि पर कहीं पर भी अगर हम एंगल ड्रॉ कर रहे हैं तो वो सेंटर पर एंगल के आधा होता है, ठीक है। यानी ये टू थीटा है तो ये थीटा हो जाएगा। It means अगर ये सिक्सटी डिग्री होगा, ठीक है, अगर ये सिक्सटी डिग्री होगा तो ये कितना हो जाएगा, थर्टी डिग्री हो जाएगा। कहने का मतलब, ठीक है, समझ गए होंगे। अच्छा, तो देखो कहीं पर भी सेम परिधि को लेकर, सॉरी सेम कार्ड को लेकर, ये कार्ड है, इसको क्या बोलते हैं, कार्ड बोलते हैं, ठीक है। सेम कार्ड को हम लेकर अगर सेंट सरकमफ्रेंस यानी परिधि पर कहीं पर भी एंगल ड्रॉ करेंगे तो वो क्या हो जाएगा, सेंटर पर ड्रॉ एंगल का आधा होता है। ये एक सर्कल की प्रॉपर्टी है, ठीक है। तो हम लोग इसको इसी प्रॉपर्टी का यूज करने वाले हैं। मतलब देखो अब हम कार्ड किसको ले रहे हैं, डायमीटर को ले रहे हैं। कार्ड किसको ले रहे हैं, डायमीटर को। तो बताओ डायमीटर के द्वारा यानी यहाँ पर एंगल कितना बनेगा, लीनियर एंगल दिख रहा होगा आपको, ठीक है, ये हो जाएगा एक सौ अस्सी डिग्री, ठीक। अब इसी कार्ड को लेकर हम क्या कर रहे हैं, एक एंगल ड्रा कर रहे हैं सरकमफ्रेंस मीन्स परिधि पर। तो बताओ यहाँ एंगल कितना होगा, क्या यहाँ नाइन्टी होगा कि नहीं होगा, आधा होगा। देखो सेंटर पर जब एंगल टू थीटा था तो परिधि पर एंगल कितना हो रहा है, आधा हो जा रहा है, यानी थीटा। कंडीशन क्या है, कंडीशन ये है कि ये जो कार्ड है वो सेम होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर भी मैंने कार्ड को क्या रखा है, सेम रखा है। तो बताओ परिधि पर एंगल कितना बनेगा, नाइन्टी बनेगा, ठीक है। इसी प्रॉपर्टी का हम लोग यहाँ पर यूज करने वाले हैं। चलिए इसको हम लोग देखते हैं, अब अपने क्वेश्चन पर अप्लाई करते हैं, ठीक है।
तो ये रहा क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर दिख रहा होगा। मैं एक काम करता हूँ, थोड़ा सा इसको और ऊपर कर लेता हूँ, ठीक है, ओके। अब हमको देखो फाइंड आउट करना है क्या, हमें एंगल, ये वाला एंगल फाइंड आउट करना है, ठीक है। इसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, इस एंगल को हमें निकालना पड़ेगा, क्योंकि ऊपर का एक एंगल तो हमको पता है। अगर ये एंगल हम किसी तरीके से निकाल लें तो हमारा काम बन जाएगा। और इस वाले में यानी बी साइड में हम देखें तो इधर हमको पूरा ये वाला एंगल फाइंड आउट करना है। तो देखो यहाँ ये एंगल तो पता ही है, ये वाला एंगल आपको पता है, सिर्फ इतना एंगल आप अगर किसी तरीके से निकाल लेते हैं तो आपका काम इधर भी हो जाएगा। ओके, चलो अब हम बात कर रहे हैं किस ट्राइंगल की, ध्यान से देखना, हम बात कर रहे हैं ट्राइंगल ए सी, किस ट्राइंगल की बात कर रहे हैं, ए सी बी में, ठीक है। यानी हम लोग इस ट्राइंगल की बात कर रहे हैं। इस ट्राइंगल में आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पर बयालीस डिग्री एक, एक एंगल पता है। अच्छा, ये एंगल कितना हो जाएगा, तो ये एंगल हो जाएगा नब्बे डिग्री। क्यों नब्बे हो जाएगा, क्योंकि देखो ये ये डायमीटर, यहाँ पर एंगल बनेगा एक सौ अस्सी डिग्री, ठीक है। अब सेम कार्ड के द्वारा सरकमफ्रेंस पर यानी परिधि पर कहीं पर भी हम एंगल ड्रॉ करेंगे तो क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा उसका आधा, सेंटर के एंगल का आधा। It means अगर यहाँ पर एक सौ अस्सी है तो यहाँ क्या हो जाएगा नब्बे, ठीक है। अच्छा, अब हम एंगल सम प्रॉपर्टी का यूज़ करेंगे, मतलब sum of internal angle of a triangle is one eighty. कहने का मतलब कि किसी भी त्रिभुज के तीनों कोणों का योग जो होता है, तीनों कोणों का योग जो होता है वो कितना होता है, वो होता है एक सौ अस्सी डिग्री, ठीक है। किसी भी त्रिभुज के तीनों कोणों का योग कितना होता है, एक सौ अस्सी डिग्री, ठीक है। तो हम ऊपर वाले ट्रायंगल की बात कर रहे हैं तो ये इक्वल टू हो जाएगा एक सौ अस्सी डिग्री, ठीक। चलो अभी या एक काम करो, इसको ले जाओ नब्बे, जब इस साइड में लेकर आएंगे और घटाएंगे इसमें से तो यहाँ से कितना बचेगा, नब्बे बच जाएगा। ओके, बयालीस जब हम ले आएंगे इस साइड से और उसमें से घटाएंगे तो देखो बयालीस में ऐड करो, आठ ऐड कर रहे हैं तो कितना हो रहा है, पचास हो गया। पचास में और कितना ऐड करेंगे तो नब्बे हो जाएगा, चालीस, यानी हम चालीस यहाँ ऐड के, तो y की वैल्यू हमारा कितना हो जाएगा, y की वैल्यू जो है वो हो जाएगी अड़तालीस डिग्री, ठीक है। नेक्स्ट अब हम बात कर रहे हैं इस वाले ट्रायंगल की, ठीक है। किस ट्रायंगल की, तो ट्रायंगल ए डी बी की बात कर रहे हैं, ठीक है। हम लोग इस ट्रायंगल की बात कर रहे हैं, ट्रायंगल ए डी बी की। ओके, तो इसमें हम देखते हैं, इसमें भी हम सेम वही काम करेंगे। देखो यहाँ पर भी ये डायमीटर दिख रहा होगा, तो इसके द्वारा यहाँ पर एंगल कितना बनेगा, एक सौ अस्सी डिग्री बनेगा। तो सेम डायमीटर से परिधि पर कहीं पर भी हम अगर एंगल ड्रॉ कर रहे हैं तो कितना हो जाएगा, वो उसका आधा हो जाएगा, तो यहाँ नब्बे हो जाएगा, क्योंकि सेंटर पर एक सौ अस्सी है तो एक सौ अस्सी का आधा क्या होता है, नब्बे होता है। यहाँ पर भी हम एक काम करते हैं, एंगल सम प्रॉपर्टी लगा लेते हैं। कहने का मतलब sum of internal angle is equal to one eighty, ठीक है।
तो लिख लेते हैं x plus ninety plus fifty seven, ये क्या दिया fifty seven is equal to क्या हो जाएगा वन हंड्रेड एटी डिग्री। कितना हो जाएगा वन हंड्रेड एटी डिग्री। अच्छा, अब नाइन्टी हम इसमें से घटाएंगे तो क्या बनेगा बताओ, यहाँ नाइन्टी हो जाएगा, ठीक है, ओके। अच्छा, अब फिफ्टी सेवन, तो देखो कैसे घटाएंगे, हमें फिफ्टी सेवन नाइन्टी में से फिफ्टी सेवन घटाना है, तो एक काम करो फिफ्टी सेवन में थ्री ऐड कर दो। जब थ्री ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा साठ हो जाएगा, और साठ में कितना और ऐड करेंगे तो नब्बे होगा, तो तीस ऐड करेंगे, तीस का मतलब थ्री हो गया, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, यानी x की वैल्यू हो जाएगा थर्टी थ्री डिग्री। ओके, अब आपसे क्या पूछ रखा है, आपसे एंगल ये पूछा है कि सी ए डी क्या होगा, तो सी ए डी जो होगा वो x plus four sorry C A D, हाँ x plus forty two, x की वैल्यू आप क्या निकालेंगे थर्टी थ्री निकाल रखे हैं, तो आप यहाँ पर थर्टी थ्री रख देंगे और प्लस फोर्टी टू, जब आप इसको ऐड करेंगे तो सेवेंटी फाइव डिग्री आ जाएगा, ठीक है। तो पहला आपसे पहला जो पूछ रखा है वही पहले होना चाहिए, ये पहला सेवेंटी फाइव नहीं है तो ये आंसर नहीं होगा। अब बाकी सब तो अपने आप ही कट गए, ज़्यादा कुछ सोचने की ज़रूरत ही नहीं है। वैसे नेक्स्ट एंगल निकाल लेते हैं। नेक्स्ट क्या है सी बी डी, तो एंगल सी बी डी जो है वो कितना हो जाएगा, तो सी बी डी जो है वो y plus fifty seven है, ठीक है, y plus fifty seven. Y की वैल्यू क्या निकाल के रखे हैं, देखो y की वैल्यू आपको यहाँ से मिल जाएगा, y की जो वैल्यू है वो फोर्टी एट है, तो फोर्टी एट और प्लस फिफ्टी सेवन जब इसको ऐड करेंगे तो क्या मिलेगा वन हंड्रेड फाइव डिग्री, ठीक है। तो इस तरीके से हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, ठीक है। उम्मीद है ये चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आई होगी। इस तरीके से देखिए ये तो बहुत आसान क्वेश्चन रहा, मैंने अभी इसको ऐसे ही उठा लिया, ठीक है। इस तरीके से जितने भी देखो इसमें मैं बहुत ही टफ टफ क्वेश्चन कराने वाला हूँ, मतलब टीयर टू के लेवल का क्वेश्चन मैं इसमें कराने वाला हूँ, ठीक है। और सभी क्वेश्चन को मैं एनिमेशन के थ्रू समझाने की कोशिश करूँगा, ठीक। तो अगर आप नए हैं तो आप साथ में जुड़ सकते हैं, अगर आपको अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।